आज हम बनाएंगे क्रिस्पी अंटेस्टी स्वीट कॉन एक कड़ाई लेंगे उसमें पानी डालकर नमक डालकर और स्वीट कॉन डालकर उसे उबाल लेंगे उसके बाद उसे निकाल लेंगे निकालने के बाद उसे एक टूटपिक लेनी है जिसमें एक एक करके टूट पिंग में सारे स्वीट कॉन पिरो लेने हैं और एक बाउल लेना है बाउल में थोड़ा सा मैदा, नामाक, चिली फलेक्स, और गैनो और थोड़ा सा पानी डाल कर उसे मिक्स कर लेना है और उसके बाद एक कड़ाई में रिफाइन डाल कर घरम होने के बाद उसमें सभी स्वीट कॉन को डाल दें और डालने के बाद उसे धीरे धीरे करकर फ्राई करें इतना फ्राई करना है कि वो रेड कलर का हलका हलका ब्राउन कलर का दिखने लग जाए और उसके बाद आप उसे निकाल कर खाएं इतना क्रिस्पी और टेश्टी लगेगा कि आप